करोना महामारी हम देख रहे हैं इस्तिदी बदसे बदतर होती चले जा रही है आज मैं आपको इसी महामारी से बचने के लिए एक और बात बताने जा रहा हूँ इस उमीद के साथ कि इस बात को आप ध्यान से सुनेंगे और आज इसी च्छन से फॉलो भी करेंगे और ये जो बाते मैं आपको बताता हूँ, ये मैं अपने clinical experience से बताता हूँ, अपने analysis से बताता हूँ, ये सुबह 7 से 9 जो मैं आपको जगाने के लिए सडकों पे उतरता हूँ, उसके बाद सुबह 9 से शाम 5 बिए तक हम करोना के patients देख रहे हैं, करोना के suspected patients, as well as करोना के confirmed patients औ लेकिन वो करोना के potential, एक तैसे carriers हैं, वो बिना mask लगाए, सडक पे घूम रहे हैं, और उनके मुझे निकलेवे virus के छुट छुट पार्टिकल, वो airosol के रूप में हमारे air में हैं, तो इसलिए अगर इस अग्यात शक्रू से आपने बचना है, तो आज आपका भगवान, आ वाइरस के पार्टिकल्स हैं, वाइरस के कन हैं, वो वाइरस है, और आपने mask लगाया हुआ है, तो आपकी 90% तक सुरक्षा हो सकती है, लेकिन यदि आपने mask नहीं लगाया, तो आप बहुत बड़े risk में होंगे, तो बहार चाया आप किसी काम से जाएं, जरूरी काम से काई रखिये, अगर आपने इसके साथ जरासी भी ऐसाफधानी की, या इसको लगाने में, जरासा भी आपने आलस दिखाया, तो आपको बहुत बड़ा बुक्तान बगतना पड़ेगा, एक बात और कहना चाहता हूँ, कि कुछ तू का कूतर के चलते हैं, कि वाइरस का साइ मास के रूप में, तो उसमें भी एक बहुत एतिहात आपको बरतनी है, क्योंकि अक्सर हम रुमाल बांद करके एक घंटा बाहर जाते हैं, कुछ सबजी खरीते हैं, दूद खरीते हैं, दवा करीते हैं, फिर घर लोटके आते हैं, और आकर के अपने रुमाल को अपनी जेमे मैं परवेश दे दिया, तो ऐसा ना करें, जो मेरी भेने चुन्नी लपेटती हैं, या जो मेरे भाई अंगोचा लपेटते हैं, वो भी समल जाएं, क्योंकि अंगोचा और चुन्नी में ये संभव ही नहीं हैं, कि आप रिफ्रेंशेट कर सकें कि पहले कौन सा इसा बार था कौन सा अंदर था, देखिए, ये महामारी अभी कुछ महीने और चलनी हैं, तो इसलिए आप मास्क की आदर डाल लीजे, चाहे वो मास्क कपड़े का क्यों ना हो, लेकिन बहुत ही साफधानी से, बड़े अनुसाशन से मास्क का प्रयोग शुरू कर दीजे, इस महामारी से आज आपको चिकिस्टक नहीं बोलेंगे, आज आपको हो सकता है मीडिया ना बोले, सरकार भी ना बोले, क्योंकि आप पैनिक हो जाएंगे, मुझे ऐसा लगता है कि आपको सही बात बताना मेरी ड्यूटी है, लेकिन साथ ही साथ आपको बताने के साथ मैं आपको उसका ग्यानिक, आपसे कहना है कि बाहर जाएए, आप वाइरस से एक्सपोजड होएए, आपकी बोडी में एंटी बोडी बनेंगे, आपका सुरक्षा एक कवच बन जाएगा, इसे हर्ड इम्यूटी जो बोलते हैं कि हर्ड इम्यूटी डवलप कर जाएगी, लेकिन भाया, आप बाहर निकलेंगे, डेफिनिटल हर्ड इम्यूटी डवलप करेगी, लेकिन किस कीमत पे, सो में से दो से तीन लोगों को मार करके, यानि कि आप बाहर निकले और निकल करके, आप युवा हैं, आपको कुछ नहीं होगा, लेकिन आपके बड़े, आपके अपने माबाप, अपने प्यारे नाना नानी, दादा दादी, आपके छोटे-छोटे बच्चे, दो-दो महीने और एक साल के बच्चे, अगर उनको हमने हर्ड इम्यूटी डवलप करने के लिए बाहर निकल दिया, तो आप समझेए, कि हर सो में से तीन लोगों को खो करके, तीन लोग कों से आपके अपने माबाप, आपके अपने भाई-बहन, उनको खो करके अगर हर्ड इम्यूटी डवलप की, तो ये बहुत महंगा सोदा है, तो इसे हम नहीं अफोर्ड कर सकते, प्लीज, आप हर्ड इम्यूटी को दुसाहस दिखा करके डवलप मत कीजे, आप सारे प्रिकोशन लीजे, और सारे प्रिकोशन देने के बाद भी, क्योंकि अब वाईरस हमारा एक तरह से कम्यूटी स्पैड में आ चुका है, थोड़ी बहुत चूक होगी, वाईरस इतनी मातरा में अंदर जाएगा, कि आपका एक तरह से हर्ड इम्यूटी नैश्रल डवलप कर जाएगी, लेकिन दुस्साहस करते वे बहारा करके हर इम्यूटी को इंटेंशली डवलप करने की कोशिश नहीं करना, क्योंकि ये बहुत महंगा सोधा साबित होगा, और साथ में प्लीज, जो हमने अपने पहले वीडियो में आपको दस बाते बताई हैं, उनको पूरी तरह से फोलो क देखा है, ध्यान रखिए, लक्षमन देखा को हमारी देवी सीता, हमारी मा सीता ने लांगा था, उसके बाद उनको भी भुगतना पड़ा था, ध्यान रखिए, इस लक्षमन देखा को लांगने की कोशिश मत करना,